नीमच शहर के प्राइवर्ट बिस स्टेशन मुल्चंद्र मार्ग बारादरी एरिया में राद के समय शहर को उजाला देने वाली स्ट्रेट लाइटे तीन दिन से दिन में भी ज्यादा दिनों से लगातार चालू है लेकिन आम जनता की शिकायत के बाद भी जिमेदार बेखबर हैं जहां एक तरफ गरीब आत्मी को एक बत्ती कनेक्शन के लिए हजारों रुपे का बिजली का बिल भरने के साथ ही बिल करंट मारते हैं तो भही नगरपालिका के लेपरवाही का खामियाजा नीमच शहर की जनत हम यह पधार्त हैं वैजै तो जाते हैं यह ऐए लाइट तीन दिन गृैंद से राट करT फोरी शडबी कोई सुन एवाई हम बेकिसे यह बताया यह आपको को यह हैं और आकर और यहहीं के निवासी हैं यहिवासी क्या पहனि आता ने को अधिक耀णिया सून रही है ङता क्य यह बड़ा दुरुभाग्य पुर्ण बिशे है कि तीन दिन से बच श्टेंड एरिये में जिसा आपने बताया कि तीन दिन से लाइटे जली हुई है और नगरपाली का प्रशासन और विद्धुत्युगाग बेखबर है मेरा अग्रह यह है कि एक गरीब व्यक्ति जिसको बिजली मिलती नहीं है और बिजली जब मिलती भी है तो मन माने डंग से उसकी बिल आते हैं और बिल जब उसके हाथ में आता तो बेचारे गरीब को करंट लग जाता है मैं किवल इतना कहना चाहता हूं कि नगरपाली का में बेठे जिम्मेदार अधिकारी इसको और ध्यान दे क्योंकि जनता की गाड़ी कमय का पैसा विद्धुत मंडल को नगरपाली का ही इस बिजली में बुक्तान करती है तो यह बहुत बड़ी लापरवाई है मैं यह होकेगा ताकि लोगों को सस्ती विजली सुलब हो सके उसमें भी इस प्रकार की लापरवाई एक बहुत बड़ा कारण है विद्धुत विबाग की लापरवाई तो मैं कम मानूंगा तो कि नगरपाली का जब बिजली का बिल भुक्तान करती है तो वह सीधा-सीधा पैसा ज जवाब दे हैं लेकिन इस जवाब दे ही से वो कई अंदेखी कर रही है तो मैं तो कि नगरपाली का को भी दो दूँगा और विद्धुत मंडल के उच्छादिकारियों से भी आगर करूंगा कि इस बारे में नगरपाली का प्रसाशन को आगा कर रहे हैं नीमत सदीपक खताबिया की यह रिपोर्ट